दर्शक साथियों, Logical Agro Gyan में आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया है, स्वागत है। आज आपने यहाँ पर देख रहे हैं एक खीरा के जो बोट है वो सूख के मर गए हैं और इसका कारण क्या है ये बात में मैं आज आपको बताऊंगा। और एक इधर अच्छी तरह का बहुत अच्छा खीरा है और वो बहुत अच्छा हो रहा है और इसका रीज़न क्या है और कितना आदमी को घाटा होता है कृषक को, ये विषय में मैं आज आपको यहाँ पर चर्चा करूंगा। और आपने यहाँ पर देख रहे हो ये जो झाल है सब कुछ ख़त्म हो रहा है और ये ख़त्म होने का कारण भी मैं आपको आज बताऊंगा दर्शक साथियों। और ये जो बोट आ, मेरे आ, दोस्त ने लगाया था और उसने इसमें एक हज़ार रुपया खर्चा भी किया था जो थाकरा झिगरा में और चांग में एक हज़ार खर्चा किया था और फल में लगाने में बोट में उसने बहुत मेहनत किया था। अभी उसने उसका फलने टाइम में इसमें एक फंगिसाइड और ढूसी का प्रकोप से ये मर गया है झाल और बहुत घाटा हो रहा है। इधर बहुत अच्छा बोर्ड भी है और मैंने पहले ये मरने का कारण भी बताऊंगा। जो ये हमने खेती किया था वो पानी बहने के जगह में हमने इसका खेती किया था, इसलिए वहाँ पर जो ढूसी के कारण से ये हमारा जो खीरा के पौधा है उसमें ढूसी के कारण से ये मर गया। इसलिए ये बोट बहुत अच्छे जगह में हमने लगा रहे हैं। यहाँ पर कोई भी पानी बहता भी नहीं है और कोई ढूसी का प्रकोप नहीं, नहीं है। इसलिए ये बोट जीवंत आपको मंगसिर पुस तक ये बोट बाँचेगा, फलेगा और मैं भी यहीं हूँ। और दूसरा वाला जो सुक्का वाला जो बोट है उसमें फंगिसाइड के कारण से मर रहा है। और हमें हम खेती करते हैं तो हम शुरू में बहुत सोचना चाहिए और खेती के विषय में ज्ञान होना चाहिए, कहाँ पर लगाएं, लगाएं, कैसे लगाएं, कैसे फलता है, क्या रोग लगता है, इसके विषय में ज्ञान नहीं होगा तो एक कृषक के ही पता होगा एक खेती मरने से और एक खेती में फल न आने से कितना घाटा होता है। वहाँ पर का समय, वहाँ पर का जगह का भाड़ा, कीमत, मल, यावत कुरा वहाँ पर औषधि सब कुछ खर्चा होता है और एक रुपया भी नहीं आएगा तो वो कृषक मर के जाएगा और बहुत समस्या आएगा। और यहाँ पर भी ऐसे ही हो रहा है और इसलिए मैंने ये वीडियो बना के आपको अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि आपने कोई भी खेती करने से पहले आपने उस खेती के विषय में बहुत अच्छी तरह से ज्ञान ले। और ये ढूसी, जहाँ पर ढूसी होता है, जहाँ पर चिस्यान बहुत होता है, ये खीरा और बहुत सारा लहरे खेती वहाँ पर नहीं करे। और सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करे, शेयर करे। धन्यवाद, बहुत बहुत आपको शुक्रिया, धन्यवाद।